जहिन साथियो, नमस्कार, वेलकम टू एजे स्मार्ट क्लासेज, कैसे आप लोग और कैसी चल रही आपकी पढ़ाई, तो साथियो, आज हम बात करेंगे कक्षा आठ वी से गनित, मोडल परसन पत्र के आंसर की, हाँ साथियो, जैसा कि आपको पता होगा, कि राजस्तान माध् जैसे जाता है, जैसे मोडल पेपर केता है, और वो बोड ने सभी छेविस्टों का जारी कर दिया है, अगर आपके पास वह मोडल पेपर नहीं है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या डिस्क्रिशन जाकर आपको लिंक मिलेगी, वहाँ पर आप हमारा व जारी करता है, और कक्षा आठ वी के पेपर, या उद्धेपुर बोड जारी किये जाते है, क्योंकि जो राजस्तान बोड की ब्रांचे इन स्तान अगर भी है, ठीक है साथ यो, ओके, या आपका डाउट केलियर हो गया, अब इसके बाद आप यहां स्किन पे देखे, प्रा आपके मुख्य परिक्ष्या होएगी साथ यो, बोड की, उसमें जो गडित का पेपर आएगा, आदे से जदा, यह मान लीजे साथ यो, 80-90% इसी मोडल पेपर से आने वाले क्वेस्चन है, पूरा का पूरा इस परकार का यह आपको देखने को मिलेगा बोड परिक्ष्या म जो आप स्कीन पर देख सकते हैं, इस परकार के थमनेले उनके, आप इनके वीडियो डिस्क्रिस्टन ने जाएंगे, तो वहाँ पर लिखा होगा हिंदी मोडल पेपर, इंग्लिस मोडल पेपर, साइन्स मोडल पेपर, और उनके नीचे उनके लिंक दी गई होगी, वहाँ पर आप किलिक करके वीडियो देख सकते हैं, ओके, ठीक है, तो अब हम समल लेते हैं, सबसे मेले पूर्णांग की बात करें साथ यो, 80 नंबर का आपको ये पेपर देखने को मिलेगा, बोर्ण परिक्षा में, कितनी नंबर का, 80 नंबर का, टोटल आपके 100 होते हैं, तो 20 कह से आएंगे, तो मैं बता दू, 20 आपके साथ यो, विद्दाले द्वारा बेजे जाएंगे, जिस विद्दाले में आप अध्यन करते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, वहाँ से जो 20 नंबर है, 17 के रोप में बेजे जाएंगे, जो इन 80 से मिलके कितने हो जाएंगे, 100 नंबर का आपका पेपर हो जाएगा, ठीक है, और समय की बात करें साथ यो, ढ़ाई गंटे, याने 2 गंटे 30 मिनट आपको पेपर करने के लिए दिये जाएंगे, ठीक है, तो पेपर बहुत ही छोटा आएगा, कुल 25 क्वेस्चन आपको बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेंगे, गनित के पेपर से, तो आईए हम सौलू कर लेते हैं, एक एक क्वेस्चन लेकर, अच्छे तरीके समझाओंगा साथ क्यों में, बिल्कुल भी आपको बीच में स्किप नहीं करना है, अपने सभी दोस्तों बाईयों को सेर करना है, ताकि वो भी हमारे साथ ये वीडियो प्रतिलोम क्या है, तो साथ ही यह यहां पर मीनलश तेरा के नीचे बटा में एक होता है, आपको यह पता है, तो माना सकते है कि एक में तेरा का भाग देंगे, तो एक ही बार जाएगा, अब इसका क्या रोड़ है, अब एक तो पर चला जाएगा, यहां माइनस आ और यहाँ पर 13 आ जाएगा, तो इस परकार का आपको कहाँ पर दिखाई दे रहा है, उप्सन सम है, तो सा आपका एकदम राइट हो जाएगा, माइनस के एक बटा 13 आपका इसमें एकदम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है साथ यो, ओके, इसके बाद परसंदो की बात करें, वह भी ध्यान से देखे, नो की घं संक्या होगी, तो नो की घं संक्या का मलब है, नो को तीन बार मंटिप्लाई करना है, घं मतलब क्यूब होता है साथ यो, एन तीन बार मंटिप्लाई करो, तो नो को नो से करेंगे, तो 81 को फिर हम नो से करेंगे, बाद में इस वाले नो स तो कितना हैगा साथियो साथ सो गुंतिस आ जाएगा कितना हैगा साथ सो गुंतिस और साथ सो गुंतिस हमें दिया गया अपसन दम है तो वह एक दम हमारा राइट हो जाएगा ठीक है ओके आ रहा है समझ में तो एक लाइक कर दो साथियो अपने लिए अब आईए आगे देखते है परसन नमबर 3 की साधरन ब्याद ग्याद करने का सही सुत्र क्या है तो आप इनको चारों को ध्यान से देख लेना मैं अभी आपको बताता हूँ साधरन ब्याद ग्याद करने का जो सबसे सही फोर्मूला है वो यह है मूल्धन गुना दर गुना समय बटा 100 मूल्धन गुना दर गुना समय बटा 100 ठीके याद रहेगा ओके याद रखना है इसके बाद बात करें next question की तो next question नमरा question number 4 आता है जो हमें कुछ theoretical दे रखा है यहाँ पर समझा रखा है पांच किलोग्राम सक्कर का मुल्य 240 रुपए तो एक किलोग्राम सक्कर का मुल्य क्या होगा तो जब भी आपको ऐसे बोले कि पांच का इतना मुल्य है सो का इतना मुल्य है तो एक का कितना होगा तो आपको क्या करना है उस संक्या में भाग दे दिना है 240 में आप भाग देंगे तो सबसे पहले 20 आएगा 4 बार में उसके बाद यह संक्या माइनस होकर यहाँ पर 4 आजाएगा इस 0 को यहाँ पर उतार लेंगे तो 40 और 40 में 5 का भाग जाएगा 8 बार में तो कितने 48 आए साथ क्यों आंसर और 48 हमें उप्सन आमें दिया गया है वो हमारे एकदम राइट हो जाएगा ओके ठीक है समझ में आ रहा है ठीक है सातियो अब देखते हैं आगे और भी इंपोर्टेंट क्वेस्चन क्वेस्चन नमबर 5 क्या बोल रहा है उसे भी द्यान से द को एकस वाई आ रहा है क्या रहा है एकस और वाई तो यह जो आपका बहन वो ही राइट हो जाएगा क्योंकि इसमें भी एकसात नहीं आ रहा है इसमें भी नहीं आ रहा है तो किसमें आ रहे है एकस और वाई एकसात इसमें आ रहे है तो 5-3 एकस वाई आपका राइट आंसर यो 360 डिक्री होता है चत्रभुच के अंतर कोणों का योग अब आपके स्टार्ट हो रहे अती लगुरात्मक पर्सन तो इसमें देख लेते हैं साथ क्या बोल रहा है क्वेस्टन नमबर वह सबसे छोटी संक्या ग्याद कीजिए जिसको संक्या 200 को गुणा करने पर पून घन प्राप्त हो जाए वह सबसे छोटी संक्या ग्याद कीजिए जिससे संक्या 200 को गुणा करने पर पून घन प्राप्त हो जाए फिर मैं यहाँ पर 200 को क्या है 2 से गुना करूँगा तो मेरे पास आएंगे 400 अब 400 तो क्या साथ यो अगर हम 20 को गुना करें 20 से तो मारे पास 400 आता है जो कि पूर्ण गन संक्या है तो यहाँ पर जो 2 है न 2 आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा तो आप एकजाम में 2 लिख देना फिर 2 से गुना करने पर 200 को में क्या है पूर्ण गन संक्या पर आप तो जाएगी ठीक है साथ यो अब इसके बाद हम देख लेते हैं नेस्ट क्वेस्टन क्या बोल रहा है यह देखिए व्यन्जक माइनस 4Q एवं 7PQ का गुननफल तो सबसे पहले मैं यहाँ पर गुना कर देता हूँ माइनस के 4 क्या है साथ यह Q है यह ठीक है तो यहाँ पर यह Q लिख देते है Q मंटिप्लाइ में 7PQ गुना करते हैं 7 को 4 से करेंगे माइनस है तो माइनस का 28 आजाएगा 7 चोक 28 उसके बाद यहाँ भी Q है यहाँ भी Q है तो यह हो जाएगे Q स्क्वाइर ठीक है और यहाँ पर P अकेला रहे गया तो P ऐसा कैसा आजाएगा यही आपका आंसर हो जाएगा एकदम सई ठीक है माइनस के 28 Q स्क्वाइर P ठीक है ओके साथियो अब इसके बाद हम देखते हैं नेश्ट क्या बोल रहा है हमें क्वेस्टन नमबर 9 को हम रीड करते हैं वह क्या बोल रहा है देखे किसी सम बहुबुच के एक 20 कोन का मान 45 डिगरी है तो बुझाओ की संक्या क्या होगी तो साथियो जब भी आपको इससा बोले तो आपको क्या है 360 डिगरी होता है न उसमें भाग दे देना है उस वाले कोन का 45 का भाग दे दीजिए उसमें कितना हैगा साथियो 45 का भाग देने पर आपको जो आंसर मिलेगा वह होगा 8 तो 8 उसकी क्या हो जाज़ेगी संक्या हो जाएगी बुझा होगी संक्या कितनी हो जाएगी 8 हो जाएगी Any doubt? No doubt Question number 10 की बात करें उससे भी हम देखते हैं कि हमें यहाँ पर आयत दिया है दो गुणा लंबाई प्लस चोड़ाई तो यहाँ पर दो लिख देंगे लंबाई के बात करें तो कितनी देर हैं? No ठीक है चोड़ाई के बात करें कितनी देर हैं? 7 प्लस 7 कर लेते हैं अब 9 और 7 को जोड़ेंगे तो 16 हो जाएगे और 16 को 2 से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? 32 आएगा तो 32 आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा सेंटीमिटर दे रखा है तो यहाँ पर भी सेंटीमिटर लगा देना पर इब आप में 7 केवल सेंटीमिटर ही आता है और जब हम 6 तरबल निकालता है रेड कितने साथ यों गिनते है तो यहाँ पर हम देखते हैं तो लाल सेब 1,2,3,4 कितने? 4 है तो आप यहां लिजाए 4 और जब गिरीन की बात करें हरे की तो हरे भी गिन लेते हैं कितने? 1,2,3, tes यह लाल सेब तो 7 होगे तो 4 बटा 7 4 बटा 7 इसकी एकदम राइट प्रायक्ता हो जाएगी ठीक है प्रायक्ता आपने पढ़ियोगी अनुकुल पहिनाम बटा कुल पहिनाम अनुकुल पहिनाम क्या है जो हमें चाहिए लाव से वो आजाएगा 4 और नीचे पर पूरे के पूरे सोलु कराने का प्रियास करूँगा कापी हद तक साथ यो तो यहाँ पर हमें क्या है सत्य व असत्य मेंसे उप्युक्त चिन अंकित करना है कि जो दिया गया वाक्य सत्य या सत्य तो यहाँ पर एक को पढ़ते है सबसे पहले संक्या 1354 याने 1354 दो से विभाज्य नहीं तो क्यों नहीं है दो से विभाज्य इसके पीछे क्या है चार लिखा हुआ है ना तो यह क्या है दो से विभाज्य है तो यह क्या है असत्य हो जाएगा आपका ठीक है असत्य वे आपको टिक कर देना है उसके बाद ये वाली संक्या 9 से विबाजित है तो साथ कि आप अगर इस संक्या में 9 का भाग देके देखेंगे ना तो पॉइंटों में आंसर आएगा तो आप इसमें लिख देंगे ये विबाजित नहीं है तो ये भी आपका असत्य हो जाएगा ठीक है यदि कोई संक्या 2 वह तेन से विबाजित है तो वह संक्या 6 से भी विबाजित होगी ठीक है बिल्कुर सही बाते होगी यहाँ पर दे रखाए कि संक्या 6 प्लस X 9 का एक गुनजे यदि X का मान 2 होतो तो यहाँ पर 6 प्लस X दिया तो अगर X की जगे 2 है तो 6 में 2 जोड़ू में यहाँ पर इस लाइक कर दे अपने लिए साथियो इतने अच्छे तरीके से आपके तैयारी करवा रहे हैं कोई भी डाउट नहीं छोड़ रहे हैं तो आपको अच्छे से हमारा साथ देना होगा और वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आईकन को प्रेस कर दे ताकि आपको एसे वीडियो समय पर मिल सके ठीक है और भी करा रहे हैं आगे छोड़ रहें नहीं साथियो अब यहां पर देखो आप यह क्वेस्चन साथियो में आपको अभी समझाता हूं कि हमें इस परकार की आकरती दे रखिए और इसकी दो हमें द्रश्य दे रखिए हमें बत व्यक्तियों पर किये गए सडक सर्वे के दोरान यातायार नियमों का पालन नहीं करने वालों को व्रत्य चित्र में दर्साया गया है व्रत्य चित्र को पढ़गर नीचे दिये के प्रसनों का उत्तर दीजिए तो यह आपका व्रत्य चित्र इसे पढ़ लीजिए ध्यान से उसके बाद नीचे question पे चलते हैं वह क्या बोल रहे है तो सबसे अधिक भार शम्ता वाले वाहन को चलाने वाले व्यक्तियों की संक्या का प्रतिसत ग्याद कीजिए यह बोला है तो देखते हैं सबसे अधिक भार वाला क्या है तो यहाँ पर मैं आपको हिंदी में ही बता देता हूँ हिंदी मीडियम का ही ठीक है तो आप यहाँ पर देखे साथियो यहाँ पर क्या हमें सबसे अधिक भार वाले व्यक्तियों की क्या संक्या प्रतिसत निकाल लिए तो यह सबसे अधिक बार, बागी सम्में तो परतिसाद लिखा हुआ है, लेकिन इसमें परतिसाद नहीं लिखा हुआ, तो हम क्या करेंगे, इन सब को जोड़ देंगे, और जोड़ने के बाद सो में से गटा देंगे, क्योंकि परतिसाद सो ही होता है, जो आपका रिजल्डी कर देना, असी को, तो आपके बाद कितना आएगा, बीस आएगा, और यह बीस क्या यही है, अधिक बार वाले व्यक्तियों की संक्या का प्रतिसाद, ठीक है, ओके, अब इसके बार, नेक्ट क्वेस्चन की बात करें, हेलमेट नहीं पहनने वाले व्यक्तियों की संक्या, ग हमारे पार टोटल व्यक्ति है 400 तो 400 का अगर आप 30% निकालेंगे तो आपके पास कितना आएगा 400 गुना 30 बटे 100 कर लिजे प्रतिसन निकालने के लिए 200 से 200 कैंसल 4 को 30 से गुना करेंगे कितना आएगा आपके पास 120 आएगा और गती सीमा से अधिक गती में चलाने वाले वानों की संक्याए 10 तो इसमें हम 400 का 10% निकालेंगे तो 400 गुना 10 बटा 100 कर देंगे 200 से 200 कैंसल 4 का पारड़ा दस बार बोलेंगे 40 आएगा अब इन दोनों को क्या है आपस गटा लीजे कितना आएगा साथ यो 80 आएगा 80 क्या है उससे बता देंगे कि इसका सेकिंड वाले का आंसर हो जाएगा कि हेल बेट नई लगाने वाले व्यक्तियों की संक्या गती सीमा से अधिक चलने वाले व्यक्तियों की संक्या से कितनी अधिक है कितनी अधिक के साथ यो 80 अधिक है ओके ठीक है इसके बाद बात करें question number 15 की वह भी द्यान से देखिएगा एक समानतर चत्रवुज ABCD दिया गया है परिबासा और गुंदर्मों के आधार पर रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजिए AD बताना है जो यह ADS आती हो AD यह किसके बराबर है सामने वाली मुझा के बराबर होगा न तो यहाँ पर आपका BC आजाएगा क्या जाएगा BC कौन DCB कौन DCB यानि यह वाला कौन किसके बराबर के साथ हो इस वाले कौन के होगा न बराबर तो इस वाले कौन का नाम क्या है BAD तो इसमें आपका BAD एक दम राइट हो जाएगा Oc किसे बरावर इसमें आपका दे रखा है कौन A और कौन D तो यह वाला कौन और यह वाला कौन किसे बरावर है या आपके 60C degree के बरावर है तो आप इसमें यह भर देंगे इसके बार next की बात करें सात्यों तो यहां से लगुरात्मक पर्षने स्टार्ट हो रहें यह भी मैं सात्यों करवा सकता हूं लेकिन वीडियो आप देखेंगे तो काफी लंबा हो चुका है इस मोडल पेपर का सात्यों आपके लिए मैं नेक्स्ट पार्ट लेकर आऊंगा बहुत जल्दी उसमें जो आपके लिए मैं बहुत जल्द लाने का प्रियास करूंगा तो अभी तक आपने अन्य विश्व के वीडियो नहीं देखें तो आप हमारे चैनल पर जाकर या डिस्क्रिस्वन जाकर वहां से वीडियो की लिंक लेकर वह देख सकते हैं वह भी आपके लिए काफी लाबकारी लिंक मिलेगी लिंक पर आपको क्लिक करना है और हमारे वार्ट्सव के मोडल पेपर हमारे द्यार पर दे जाएंगे और भी कोई important होगा आपकी पढ़ाई से सम्मंदित वो भी WhatsApp गुरूप में आपको मिल जाएगा ठीक है सातियो तो धन्यवाद जहीं जबारत पढ़ते रहे आगे बढ़ते रहे वीडियो पसंद आदे वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे बिल लाइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको अन्यविसे की वीडियो भी समय पर मिल सके दिन्यवाद सातियो जहीं जबारत